टेस्ट लिखना है और टेस्ट को लिखना है दो बजे से लेकर पाँच बज के बीस मिनट पे। उस दौरान आपकी बॉडी पूरी उसी मूड में होगी जैसे एग्जाम दोगे। टेस्ट लिखते टाइम आप अपने पाँच मिनट खर्च करोगे। अब देखो बीस मिनट ज़्यादा मिलने लगे हैं, पाँच मिनट आप खर्च करोगे क्वेश्चन पेपर को रीड करने। सो हेलो बच्चों और पेरेंट्स, बहुत सारे स्टूडेंट पेरेंट्स सब मुझे मैसेज कर रहे हैं, नीचे लिख रहे हैं कमेंट में, और उस कमेंट उस मैसेज को मैं इस वीडियो में एड्रेस करता हूँ। आखिरी तक बने रहिएगा, छोटा ही वीडियो होगा, बहुत बड़ा नहीं होगा, बट कोशिश करूंगा कि आपके पॉइंट को मैं इसमें एड्रेस कर लूँ। चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा। चैनल आप लोग के आशीर्वाद से, आप लोग के प्यार से काफ़ी तेज़ी से ग्रो कर रहा है। पिछले कुछ दिनों में बहुत तेज़ी से इस पर सब्सक्राइबर जुड़ रहे हैं, परहैप्स उनको कंटेंट पसंद आ रहा है। मैं कोशिश करता हूं कि कंटेंट ऐसा बनाऊं कि सभी बच्चों को फ़ायदा हो, फ्री में हो। मैं काउंसलिंग आपको हर वीडियो में बताऊंगा, फ्री में कराऊंगा। काउंसलिंग कोई हवा नहीं होता, कोई बहुत बड़ा प्रोसीजर नहीं होता, इट्स वेरी ईजी। और एग्ज़ाम होने के बाद रिजल्ट आता है और उसके बहुत दिन बाद काउंसलिंग शुरू होती है। तो उसके लिए आप अननेसेसरी टैप मत हो जाना। टैप तो नहीं बोलूँगा क्योंकि जो पैसे भी ले रहे हैं अपना टाइम खर्च करेंगे आपके ऊपर, तो कोई भी टाइम खर्च करेगा तो आपसे चार्ज तो करेगा ही, लेकिन मेरा मानना है कोई ज़रूरत नहीं है आपको। चलिए आज बात करते हैं कि 200 नंबर वाले, 300 नंबर वाले, नंबर किसमें, टेस्ट सीरीज में जो आप मॉक टेस्ट दे रहे हो उसकी बात कर रहा हूँ। किसी बच्चे ने आकाश इंस्टीट्यूट का मॉक टेस्ट ले रखा होगा, किसी ने कोटा वाले इंस्टीट्यूट का मॉक टेस्ट ले रखा होगा, एलन का, किसी ने ऑनलाइन ले रखा होगा, आ, किसी ने कोई और इंस्टीट्यूट, लोकल इंस्टीट्यूट या रीजनल इंस्टीट्यूट का मॉक टेस्ट ले रखा होगा, कोई एक टेस्टिंग एजेंसीज है उनका टेस्ट ले रखा होगा। तो कोई भी अगर आपने टेस्ट ले रखा है और आप उस टेस्ट में अपीयर कर रहे हो और आपके नंबर एक डेफिनेट पैटर्न पे ही मूव कर रहे हैं, मे बी 200 के रेंज में है आप, मे बी 300 के रेंज में है, 400 के रेंज में है, 500 के रेंज में है, या 550 पे जाके स्टक हो गया, रुक गया हो, तो आपको एक डर सता रहा है कि मेरा सिलेक्शन होगा क्या, नेगेटिविटी आ रही है, कई बच्चों को रात में नींद नहीं आ रही, थोड़ी एंग्जाइटी हो रही है, एक बच्ची तो मेरे सामने आके रोने लगी थी। तो ये सारे जो सिम्टम्स हैं ये थोड़े एंग्जाइटी के हैं और एक डर की वजह से होते हैं। तो मेरा सभी से रिक्वेस्ट है इस वीडियो को आखिरी तक देखना, ये आपके लिए है। जो भी हम अभी कर रहे होते हैं, थोड़ा हार्श आप एक्सेप्ट करोगे ना, क्योंकि देखो हार्श, मैं तो आपका एक मेंटोर हूँ, मैं तो आपका एक टीचर हूँ और आपको यूट्यूब पे देता हूँ, लेकिन रियल में जो लोग होंगे मेरे से ज़्यादा हार्श होंगे, मैं ज़्यादा से ज़्यादा कुछ बोल सकता हूँ, बट आपके साथ लोग एक्ट करेंगे हार्श बनने की, हार्श की एक्चुअल में हार्श होने की, तो वो ज़्यादा पेनफुल होगा, ये मेरा वीडियो उतना पेनफुल नहीं होगा। जो भी हम आज अपने रिजल्ट्स को देखते हैं, ये मेरे पूरे एक साल या उससे पहले के एफर्ट को दिखाता है, हमने कितनी पढ़ाई की। आप इमेजिन करो, आप पूरे साल पूरे साल पढ़ाई कर रहे हो और आखिर में आप ये एक्सपेक्ट कर रहे हो कि अब आपका 200 आया, पूरे साल के पढ़ाई करने के बाद 200 आया है, पूरे साल के पढ़ाई करने के बाद 400 आया, पूरे साल के पढ़ाई करने के बाद 500 आया, और आप आखिरी में एक्सपेक्ट कर रहे हो कि इस 15 दिन में वो 400 की जगह पे अब आ जाएगा 650, वो 500 की बजाय 650 आ जाए, 200 से 600 आ जाए। तो इतना जंप अगर आप पूरे साल नहीं ला पा रहे हो तो आप 15 दिन में इसलिए ले आओ कि सीरियस हो, सिंसियर हो और मेरे वीडियो देख रहे हो, मैं टिप्स दे रहा हूं, नहीं आता, नहीं आता। इंप्रूवमेंट हर दिन संभव है, हर दिन आप अपना इंप्रूवमेंट कर सकते हो। This is logical, यानी किसी भी दिन आप देखो तो पिछले दिन से आप बेटर हो सकते हो, अगले दिन देखो तो उससे पहले से बेटर हो सकते हो। यानी जो 200 वाले बच्चे हैं, अच्छा मैं एक बात और इसको कहने से पहले, कुछ एक्सेप्शनल केस देखे गए हैं जो 200 से 600 आए हैं, एक्सेप्शनल केस हैं वो पूरे 25-20 लाख में। ऐसे ही 300 से 600, 500 से 600 आए हैं, तो मैं डिनाई नहीं कर रहा हूं। लेकिन 200 से 300 किया जा सकता है, 300 से 400 किया जा सकता है, 400 से 450, पौने पाँच सौ किया जा सकता है, या 550 किया जा सकता है, 500 से 600 किया जा सकता है। कुछ थंब रूल है कैसे किया जा सकता है, या 600 से बढ़ाया जा सकता है। कुछ 680 पे स्टक कर गए, वो 700 कैसे पहुंचे उनकी ये ट्राई है। तो ये रेस है जो सब ट्राई कर रहे हैं, अपने लेवल पे सब ट्राई कर रहे हैं, बट जीतेगा वही, विन वही करेगा जो अपने आप को कूल रखेगा, कॉन्फिडेंस और और पूरे तन्मयता के साथ, पूरी तसल्ली के साथ वो अपने जर्नी को आगे बढ़ाएगा। चलिए मैं कुछ डिस्कस करता हूँ। मान लो आपके पास अभी आपके पास सिचुएशन है, कुछ दिन बचा हुआ 10-15 दिन के बीच में, और इस दिन में आप चाहते हो कि आपका सिलेक्शन हो जाए, तो पहली बात दिमाग से सिलेक्शन शब्द को हटा दीजिए, एक पॉजिटिविटी आएगी। दूसरा, आपको लग रहा है मुझे 650 या 700, 640, 620, 610 तक आना है, वो पॉइंट भी हटा दीजिए, यानी एक पर्टिकुलर लाइन वाला टारगेट हटा दीजिए। आप सोचेंगे आप ये क्या बोल रहे हो, पहले तो कुछ और बोल रहे थे, बिल्कुल पहले कुछ और बोल रहा था, पहले मैं टारगेट बोला था, अभी कम डे है इसलिए मैं जो स्ट्रेटजी बता रहा हूँ फॉलो करना, इंप्रूवमेंट होगा। तीसरा, आपको लग रहा है कि आपका सिलेक्शन नहीं होगा, डर आ रहा है, तो इस चीज़ को भी हटा दीजिए और मान के चलिए जो होगा वो देखा जाएगा। अब तो हम आग में हमें कूदना ही है, जलना है तो जलना है, बच के निकल गए तो निकल गए। तीनों चीज़ें हटा दीजिए, यानी आपका कितना बढ़ना बढ़ना है ये सब नहीं सोचना है। आपको अब करना क्या है, अब आपको ये करना है कि हर दिन पहली बात तो आपको टेस्ट लिखना ही लिखना है, जो हर कमेंट में भी मैं लिख रहा हूँ और वीडियो में बता रहा हूँ। हर दिन एक टेस्ट लिखना है और टेस्ट को लिखना है 2 बजे से लेकर पाँच बज के बीस मिनट पे। उस दौरान आपकी बॉडी पूरी उसी मूड में होगी जैसे एग्जाम दोगे।
टेस्ट लिखते टाइम आप अपने पाँच मिनट खर्च करोगे, अब देखो बीस मिनट ज़्यादा मिलने लगे हैं, पाँच मिनट आप खर्च करोगे क्वेश्चन पेपर को रीड करने में। While reading you will decide that the paper quality is, आज इस बार टफ आया है, आसान है, ये पढ़ते टाइम पता चल जाएगा और दिखने लगा अरे यार यार आया, यार आया, यार आया, यार आया। अब आता आता क्वेश्चन जब दिखता है ना तो कॉन्फिडेंस बढ़ने, बढ़ने लगता है। और उस पेपर में आप कोशिश करोगे कि जल पढ़ते टाइम ही एक निशान बना लो, ऐसा इसका एक वीडियो अलग से लाऊँगा, निशान बना लो कि फिजिक्स में ये आसान है, ये लिख लो, ये मीडियम है, बी, ये सी बहुत टफ लग रहा नहीं होगा। ऐसे कर करके पाँच मिनट के अंदर ये प्रैक्टिस आपको करनी है। ये पाँच मिनट आपका आधा घंटा सेव करेगा, ये मैं दावे के साथ कह रहा हूँ, आधा घंटा पक्का सेव कर देगा ये पाँच मिनट आपका। अब उसके बाद कोशिश करो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, बायोलॉजी पहले करते हो, केमिस्ट्री उसके बाद, फिजिक्स उसके बाद, तो ये तीनों में से जो आसान आसान क्वेश्चन है मे बी उसको सॉल्व कर लो। हो सकता है आपके ढाई सौ, दो सौ इसी से आ जाए, और ये आसान होंगे और ये सही में देखते ही हो जाते हैं। पेपर में तीन कैटेगरी क्वेश्चन होता है, देखते हो जाए, थोड़ा बहुत पेन चलाओ, थोड़ा बहुत लॉजिक चलाओ, इस तीन टाइप के क्वेश्चंस होते हैं। तो हो सकता है एक घंटे में आप 200 क्वेश्चन कर लो ना, तो अगला दो घंटा आपके पास बचेगा टू एक्सेल मोर, या कोई 300 भी कर सकता है, 400 भी ला सकता है, कुछ ऐसे बच्चे होते हैं। तो अगर आप एक पर्टिकुलर ड्यूरेशन में आप अपने आए हुए क्वेश्चन, इजी क्वेश्चन को कर लेते हो, तो एक तो कॉन्फिडेंस बनता है कि मेरे पास बहुत टाइम बचा हुआ है, अब मीडियम क्वेश्चन बचे हुए हैं, अब टफ क्वेश्चन बचे हुए हैं, और वहाँ पे अब थोड़ी स्मार्टनेस दिखाओ, यार ये क्वेश्चन इस पे बेस्ड था, आप कॉन्सेप्ट याद करो, फिर एलिमिनेशन लगाओ, ये तो हो ही नहीं सकता, ये हो सकता है, डायमेंशनल एनालिसिस करके देखो, ये चीज़ तो हो नहीं सकती, इसमें क्या-क्या नहीं हो सकते, क्या-क्या हो सकते हैं। विश्वास मानिए, कम से कम मीडियोकर जो क्वेश्चंस होते हैं उसमें से ज़्यादातर क्वेश्चन आपसे हो जाएँगे, क्योंकि आप भले ही लापरवाही किए हो, अगर आप रेगुलर क्लास में गए हो या सिलेबस पढ़े हो तो दिमाग के कहीं अंदर पड़ा हुआ है और उसी को जगाने की जरूरत है, वो जाग जाएगा। कोई IIT का पेपर नहीं है ये कि बहुत डीप एनालिसिस करके आपको जाना पड़ेगा। तो आप देखेंगे उस दौरान आपसे वो क्वेश्चन भी होने लगेंगे जो आपसे नहीं होते। ये तरीका है और इससे आप मैक्सिमाइज कर सकते हो अपने आउटकम को। इससे ज़्यादा मुझे कुछ नहीं बोलना है। बाकी मैं रोज़ वीडियो दे ही रहा हूँ, चैनल पे आप आ ही रहे हैं, वहाँ पे हम लोग कुछ ना कुछ पॉजिटिविटी लाने की कोशिश करेंगे। छोटा सा वीडियो होता है, देखिएगा जरूर। Bye bye, take care.